हेलो प्यारे बच्चों कैसे हैं आप लोग सब मज़े में प्यारे आज हम स्टार्ट कर रहे हैं करेंट इलेक्रिसिटी चाप्टर का लेक्चर नमबर नाइन जो की आज का पूरा लेक्चर होने वाला है हमारा निमेरिकल बेस्ट प्यारे आज मैं आपको कराने वाला हूं कॉमिनीशन ओफ रिजिस्टर्स पे बेस्ट निमेरिकल जिसमें करने वाले हम लोग की रिजिस्टर्स अगर सीरीज में लगे हैं पैरलल में लगे हैं तो उग एकोवलेंट रिजिस्टेंस निकालिए कियों में कैसे करे जाते हैं वो भी हम यहां पे सीखने वाले हैं प्यारे अगर इससे पहले के lectures आपने नहीं देखे हैं सारे lectures के link नीचे description box में given हैं वहां से जाके आप उसको attend कर सकते हैं फिलाल चलते हैं हम आज के अपने lecture की तरफ प्यारे मैं हूँ वेभव अगरवाल and welcome to your प्यारा सा चैनल physics bro और यहां start हो रहा है आपका question number one प्यारे यह बता दें आपको कि यह जो questions हम start कर रहे हैं basic level से start कर रहे हैं और basic level से start करते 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 मेडियम लेवल और complex circuits तक हम पहुचेंगे इस lecture के आखरी में कुछ बहुत ही भीतरी लेवल के numerical करने वाले हैं और वाकई में आपको अगर आप मन से इमांदारी से यह पूरा lecture अटेंड करते हैं तो वाकई में आपको इस lecture पूरा अटेंड करने के बाद मज़े लग जाने हैं तो अपनी कॉपी और पैंसिल लेके बैट जाएए मेरे साथ साथ आपको निमेरिकल करने हैं फिलाल प्यारे पहला निमेरिकल बोल रहे हैं और वायर ओफ रिजिस्टेंस फोर आर इस बेंट कर लिया बहुत ही बेसिक सा लेवल का कुश्चन है कह रहे हैं इसे इस तरीके से बेंट कर लिया एक सर्किल की फॉर्म में और इसके डायमीटर के एक्रॉस कोई भी दो पॉइंट्स लिये तो सबसे पहले आपको क्या काम करना है उन दो पॉइंट से बाहर की तरफ वायर खेच लेने हैं, जिन वायर से आप बैटरी अटेच करोगे, अगर दे रखी है, नहीं दे रखी है तो तार तो आपको खेच ही लेना है, तार खेच के आपको पता चलता है कि कौन सीरीज, कौन parallel जैसे यहाँ पे पूरा wire four hour ohm का था four hour का था अगर इसे circle में bend करेंगे तो इस पूरे का four hour होगा लेकिन बताओ जरा ये उपर वाले part का कितना हो जाएगा अगर पूरे का four hour है तो उपर आधा part है आधे part का हो जाएगा two hour और नीचे वाला जो अधा पार्ट है उसका भी हो जाएगा 2R और प्यारे अब आप देख लीचे ये जो दो resistors है पूरा wire 4R का था तो एक उपर resistance हो गया 2R एक नीचे resistance हो गया 2R और ये दोनों कैसे लगे हैं पैरलल लगे हैं और पैरलल का resistance equivalent अगर आप निकालेंगे तो ये R1 है ये R2 है तो मैंने बताया था R1 into R2 upon R1 plus R2 यानि R1 into R2 upon R1 plus R2 जो कितना आने वाला है ये आपका आगया 4R into R upon 4R 4 से 4 कट गया R से R कट गया क्या बच गया R बच गया तो equivalent resistance प्यारे आपके पास आ गया R ठीक है प्यारे समझ पा रहे हैं बहुत ही बच्चो वाला question था हलके हलके आपको आगे हम बढ़ने वाले हैं चलिए अगले question पे चलते हैं क्या बोल रहा है अगला question ज़रा देखिए बोल रहे है determine the voltage across the resistor R1 in the circuit diagram कह रहे हैं यह जो resistor R1 है R1 जो resistor है इसके across इसके across voltage निकालना है इसका तो प्यारे जब भी ऐसा कोई question होता है जिसमें बहुत सारे resistors होते हैं series parallel में और किसी का current या किसी का potential difference पूछते हैं तो पहले आपको circuit diagram को simplify करना है जो आप देखिए कौन series या कौन parallel में हैं वो simplify करिए जैसे सबसे पहले बताएए क्या ये दोनों series में हैं क्या दोनों series में हैं क्या एक के बाद एक लगे हैं प्यारे ये दोनों series में नहीं है, capacitor वाले chapter में मैंने यहाँ पे इसकी बहुत detailing करी है series parallel की तो उमीद है कि series parallel आपको आता है कि कौन series कौन parallel फिर भी short में बता दे रहा हूं कि दो register series में सिर्फ तभी हो सकते हैं जब उनके बीच में कोई तीसरा तार ना निकल रहा है यहाँ यह दोनों series में नहीं है क्योंकि बीच में से एक तीसरा तार निकल रहा है लेकिन अगर इन दोनों की बात करें तो यह दोनों एक के बाद देखें बीच में से कोई तीसरा तार नहीं निकल रहा है जिसकी वज़े से यह दोनों series में है और तो आप क्या करेंगे इन दोनों को simplify कर लेंगे 5 और 10 का मिलाके जो equivalent resistance बन जाएगा 5 और 10 का बन जाएगा 15 ohm इसका 15 ohm लिख देंगे बाकी जो जैसा लगा था वो आप वैसा ही लगा रहन देंगे इस तरीके से यह R1 था आपका 18 ohm यह था आपका R2 is equal to 10 ohm और यह जो इन दोनों का मिलाके आया इस तरीके से यह बैटरी लगी थी आपकी 6 वोल्ट EMF की इन दोनों का मिलाके जो 15 आया वो यहाँ पे लगा था साफ साफ प्यारे यह दोनों parallel में है parallel में हो जाएगा इसका 15 into 10 upon 15 plus 10 यह हो गया आपका 150 upon 25 25 10 25 6 तो इन दोनों का मिलाके हो गया आप 6 ओम तो इन दोनों की जगे आप 6 ओम का बना दीजे यह 18 ओम का वैसे ही बना रहने दीजे और इन दोनों का मिलाके हो गया 6 ओम तो इसका 6 ओम ऐसे कर दिया आपने बाकी सब वैसे ही लिखा रहन दीजे अब overall resistance कितना आ गया overall आ गया यह दोनों series में हो गया 18 और 6 मिलाके हो का 24 ओम तोटल वोल्टेज है आपका 6 ओल्ल तो इससे करेंट निकाल लेंगे सर्किट का I is equal to V upon R यानि 6 upon 24 1s of 4s a current आ गया आपका 1 upon 4 Ampere यानी प्यारे बैटरी से 1 upon 4 Ampere का current निकलेगा बैटरी से 1 upon 4 Ampere का current निकलेगा बैटरी से 1 upon 4 Ampere का current निकलेगा उनने पूछा था calculate it the potential difference across resistor R1 यानि ये वाला जो resistor था इसका potential difference पूचा था प्यारे first वाले के potential difference का formula V is equal to IR होता है तो इसमें first वाले का ही current first वाले का ही resistance लगेगा resistance तो हमें 18 दे ही रखा है और बतादो इसमें current कितना जाएगा obviously battery से अगर 1 by 4 ampere जा रहा है तो यही 1 by 4 ampere इसमें जाएगा तो इस तरीके से 222 299 upon 2 यानि 4.5 और unit होगी वोल्ट इस तरीके से इसका potential difference आप निकाल लेंगे समझ पा रहे हैं की नहीं समझ पा रहे हैं जल्दी से note कर लीजे फिर हम बढ़ेंगे आगे अपने आप करेंगे जो simple question से अपने आप करेंगे नहीं समझ में आएगा तो solution देखेंगे और समझ भी लिया है तो अपने आप करिए pause करके TPA का मत फिलहाल आगे बढ़ते हैं क्या बोल रहे हैं अगले question में कह रहे हैं कि circuit एक आपको दे रखा है फिर से in the circuit given below find the whole meter reading across forum फिर से वही काम है whole meter reading का मतलब potential difference निकालना है पिछली बार भी potential difference था अब भी potential difference इसके cross निकालना है थोड़ा सा अलग question देखिए कैसे करेंगे पहले अपने आप करने की कोशिश करिए pause करिए और अपने आप करिए उसके बाद tally करिएगा चलिए करिए pause फिलाल देखिए प्यारे सबसे पहले आप ये करिए कि ये circuit diagram को थोड़ा सा simplify कर लीजे साफ सब बताइए ये तीनों कैसे हो गए एक के बाद एक के बाद एक ये तीनों series में हो गए अच्या series में हो गई है ये दोनों series में नहीं प्यारे इन दोनों के बीच में तीसरा wire निकल ला है तो ये दोनों series में नहीं है ये दोनों भी series में नहीं है wire निकल ला है हाँ लेकिन ये ये और ये तीनों series में है क्योंकि इन तीनों के बीच कोई भी wire नहीं निकल ला तो पहले इन तीनों को सीरीज में करके 2, 2, 2 का कितना हो गया सीरीज में 2 plus 2 plus 4 is equal to 8 तो आप क्या करिए circuit diagram बनाईए फिर से यहाँ पे battery लगी थी कितनी 16 volt की तो 16 volt की battery उपर है आपका resistance 2 ohm ठीक है इधर है आपका 8 और इधर 2 जो जैसा है पहले वैसे बना दीजे और जिसका आपने equivalent resistance निकाला इन तीनों का मिलाके 2, 4 और 2 में लगाके 8 तो इन तीनों का मिलाके 8 ohm लिख दीजे अभी साफ साफ आप देख पा रहे हैं कि वो 8 ohm 8 ohm parallel में हैं और parallel में जब same two register होते हैं 8, 8 तो इनका मिलाके कितना हो जाना है 4 हो जाना है तो इस तरीके से आप यहाँ पे तो 2 ही लिखिए यहाँ पे तो 2 ही लिखिए लेकिन इन दोनों का मिलाके लिख दीजे 4 ohm ठीक है यह बैटरी आपकी ऐसे ही लगी रहेगी अभी इसका overall resistance निकाल सकते हैं जिससे overall current निकाल दीजे ताकि picture clear हो जाए जो निकाल सकते हैं वो निकाल देंगे तो आपके पास options रहेंगे अच्छा हमें यह पता है तो हम इससे यह निकाल लेंगे तो इसका equivalent resistance प्यारे आगया 2 plus 4 plus 2 is equal to 8 ohm total voltage है 16 volt तो total current आपके पास आजाएगा V upon R is equal to 16 upon 8 is equal to 2 ampere इसका मतलब यह है कि बैटरी से 2 ampere 2 ampere का current यहां से निकलना है ठीक है प्यारे अभी आप देखिए बैटरी से 2 ampere का current निकलना है अगर इसका potential पूछा होता अगर यहां पे वोल्ट मीटर लगा और रखा होता तो simply I into R कर देते इसकी reading आ जाती लेकिन यहां इसकी reading नहीं पूछी है इसकी reading पूछी है तो आप क्या करेंगे आप यह बताइए कि 2 ampere का current यहां गया यहां गया इस तरीके से यहां जब पहुचेगा तो यह दो parts में डिवाइड होगा कुछ उधर कुछ इधर बताइए कि इधर ज़ादा current जाएगा obviously उधर ज़ादा current जाएगा जहां की रुकावट resistance कम है आप देखे किस रास्ते की resistance कम है यहां 8 हो में यहां 8 हो में अरे दोनों का resistance सेम होने की वज़े से जो current है वो equally divide होगा 2 ampere आ रहा था तो प्यारे जब इसमें 1 ampere है तो इसमें भी 1 ampere होगा इसमें भी 1 ampere होगा क्योंकि series में current सेम होता है तो लो इस वाले resistor का पूछा था ना वोल्ड मीटर की reading तो V का formula होता है IR क्योंकि इस वाले की V पूछिए तो इसी का I इसी कहां रखेंगे I है इसका 1 ampere और resistance है इसका 4 तो ये लिजए वोल्ड मीटर की reading आ गई 4 volt ठीक है प्यारे अभी कुछ बच्चे बोले सर ये आपने direct लिख दिया कि 2 ampere था current तो यहाँ equally divide हो गया क्योंकि resistance equal थे atom atom थे सर अगर equal नहीं होते तो कैसे direct लिख देते जी हाँ direct नहीं लिख सकते थे उस case में कैसे करेंगे देखिए आप ये note कर लिजेगा इतना तो करी लिजे उसके बाद जो बता रहा हूँ वो note कर लिजेगा कि अगर equal resistance नहीं है तो current कैसे divide होगा देखो यहाँ से 2 ampere का current आ रहा है मान लें कि इधर x ampere का गया तो इधर कितना जाएगा 2 में से x इधर चला गया बचा 2 minus x इधर जाएगा आप मान लें ये i1 है ये r1 है ये i2 है और ये r2 है प्यारे आप ये देखिए दोनों का current अलग है resistance अलग है मान लें resistance अलग-लग होता इसका 8 ohm होता इसका 6 ohm होता तो इधर कौन सा current जाता वो के लिए आप क्या करेंगे चुकि ये दोनों parallel में लगे है तो parallel में क्या same होता है V same होता है तो आप लिखते V1 is equal to V2 और V का formula IR इधर भी IR इधर भी इधर 11 इधर 22 इसका current है X और resistance है 8 तो यहां हो जाता X into 8 और यहां हो जाता current into resistance यानि 2 minus X into 6 और इस तरीके से आप इस equation से X की value निकाल लेते और X आ जाता तो ये भी पता चल जाता इधर के run कितना है और इधर कितना है वो भी पता चल जाएगा तो अगलग अगलग resistance है कैसे निकालना है वो potential के concept से आप निकालेंगे फिलाल यह अपने आप करिए फिर हम बढ़ेंगे आगे pause करिए और अपने आप करिए आ जाएए प्यारे अपने अगले question पे क्या question देखिए बोल रहे हो find the effective resistance of the network between points A and B A और B के बीच equivalent resistance निकालना है equivalent resistance वो भी दो condition में जब बीच में जो switch लगा है वो open है और दूसरा जब वो switch on है on कर दिया on कर दिया तो कितना equivalent resistance होगा off है तो कितना simple सा है बच्चे simple simple करा रहा हो थोड़ा सा starting है जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे level बढ़ते जाना है इसलिए इंतिजार करिए आगे के question का बहुत ही मज़ेदार question आने वाले है फिलाल ये अपने आप करने की कोशिश करिए बोल रहे हैं ये जब open है प्यारे जब ये open है खुला हुआ है तो यहां से जो current आएगा उपर जाएगा नीचे जाएगा लेकिन इस वाली branch में तो कोई current flow ही नहीं करेगा क्यूंकि बीच में circuit टूटा है तो यहां से कोई current flow नहीं करेगा और प्यारे जब यहां पे कोई current flow करना ही नहीं है इस वाली branch में तो इसे हटा दें या लगा दें कोई फर्क नहीं पड़ेगा तो पिर इसे हटा ही दो बीच वाले पार्ट को ताकि circuit simplify हो जाए तो आप क्या करोगे बीच वाले को हटा दोगे और जैसे ही बीच वाले को हटा होगे आप देखे साफ साफ आपको देखने लगा कि उपर वाले दोनों कैसे होगा है सीरीज में होगा है नीचे वाले दोनों कैसे होगा है सीरीज में अगर बीच में तार ही नहीं है बोले सर आपने का था दो सीरीज में तब ही हो सकते हैं जब बीच में तार ना निकल ला हो और 6 का सीरीज में मिलाके कितना हो जाना है 18 हो जाना है और ये इस तरीके से 18 और 18 का पैरलल में हो जाएगा 18 by 2 is equal to 9 तो ये दो oral questions है इसमें देखिए कैसे करेंगे ये भी oral है प्यारे अगर बीच में switch on कर दें तो ये wire effective हो जाएगा current यहाँ जब जाएगा तो बीच वाले wire में भी current flow करेगा कुछ ना कुछ जिसकी वज़े से ये दोनों अब की बार series में नहीं रहेंगे क्योंकि दो series में तभी होते हैं जब बीच में कोई current divide ना हो जितना इधर है उत्ता इधर लेकिन यहाँ का current तो नीचे जाएगा जिसकी वज़े से ये दोनों में current same नहीं हो पाएगा और ये दोनों series भी नहीं हो पाएगे तो कैसे होंगे अभी तो फिर साफ साफ देख लीजे प्यारे अगर मैं इस point का नाम लिख दू एक्स और इस point का ये है वोई ये है जो potential इसका है वोई potential इसका है तो इसको contract करके एकी point मान लो ना एकी point अगर सोचो इसे पकड़ के इस तरीके से ऐसी एकी जगे लगा दो तो ये जो A है यहाँ से दो register निकल रहे थे एक 6 निकल रहा था और नीचे से एक 12 निकल रहा था लेकिन ये दोनों जाके खतम तो A की point पे हो रहे है let's say Z तो इसे Z पे जाके खतम कर दो ऐसे इधर से आप ये देखो इधर से B से दो register निकल रहे थे एक 12 और एक 6 उपर निकल रहा था 12 और नीचे निकल रहा था 6 खतम तो दोनो A की point पे जाके हो रहा है Z point पे तो इनहे Z point पे खतम कर दो अभी साफ साफ देखने लगा कि कौन series, कौन parallel, ये दोनों parallel है क्योंकि ये दोनों के दोनों A और Z A और Z के बीच connected है, ऐसी ये दोनों parallel है तो ये बताओ parallel का कितना हो जाएगा इसका हो जाएगा 6 x 12 upon 6 plus 12 6 1s, 6 3s, 3 1s, 4s इसका 4 हो गया, ऐसी इसका निकालोगे इसका भी 4 आएगा और 4 और 4 सीरीज में मिला के कितना हो जाना है 8 ohm तो simple सा diagram था समझ पा रहे होंगे कि कैसे करना है जल्दी से note कर लीजे और प्यारे जितने भी मैं ये questions करा रहा हूँ board पे ये आपको assignment में भी मिलेंगे जो आप download कर सकते है नीचे description दिया है उसमें एक link दे रखा है हमारी app का उस app से आप ये assignment download कर सकते हैं जिसमें salt question जो मैं करा रहा हूँ वो भी होंगे और उसके अलावा practice के लिए भी बहुत भीतरी numericals है बहुत छाट के questions लाए हैं हम उसमें तो download करके जरूर करना है आपको फिलाल आजाई है अगले question पे calculate the current shown by the ammeter in the circuit shown कह रहे हैं ये देखे तोड़ा सा अब पहले से बात अलग आने लगी पहले simple था अभी ये कैसा circuit diagram आगया है जरा देखिए एक resistor यहां इस तरीके से ऐसे जा रहा है ये दोनो एक यहां से आ रहा है इस तरीके से और ये दोनो बीच में join है ये 10-10 10-10 और उपर नीचे 5-5 इस तरीके से ये लगा हुआ है बड़ा लोचा है कौन series कौन parallel क्या मुझे बता सकते हो कि कौन series है क्या ये और ये series है एक के बाद एक जी नहीं क्यूंकि बीच में जो इनका junction है उससे दो तार निकलना है तो ये दोनो series नहीं है ये दोनो series नहीं है कोई भी series नहीं है अब parallel है या नहीं वो देखना पड़ेगा देखो अगर कोई दो register series नहीं है इसका मतलब कता ही ये नहीं होता कि वो parallel ही है parallel है या नहीं उसके लिए आपको देखना पड़ता है अगर कोई दो registers same two points के across लगे हुए हैं तब ही वो parallel होएंगे फिलाल देखिए इसको हम क्या करेंगे diagram को थोड़ा सा modify करेंगे ये point A मान लें ये point B मान लें और बीच वाला point मान लें C तो आप ये देखिए कि यहां जो इस तरीके से ये register लगे हुए हैं आप सबसे पहले ये वाला देखिए ये वाला जो register है ये ये कौन से दो points के बीच लगा है एक तरफ से लगा है ये C और दूसरी तरफ से लगा है ये बोले sir ये point लेको ये जो लगा है ये X और C के बीच लगा है हाँ आप कह सकते हो X और C लेकिन प्यारे X और A के बीच क्योंकि कोई register ही नहीं तो आप X और A को A की point मान सकते हो ना मैंने बोला अगर कहीं भी दो points के बीच अगर कोई register नहीं लगा है तो जो इस point का potential होगा वही इस point का potential होगा ये दोनों points same होंगे तो आप इसे पकड़के यहां ले आओ तो आप ये कह सकते हो ये वाला register या तो बोल दो X और C के आप इस तरीके से बना दीजे ठीक है ऐसी ये वाला नीचे जो 10 ohm लगाए ये जड़ा देखिए किसके बीच है इधर से A इधर से C तो लीजे A और C के बीच एक 10 ohm का और लगा दिया ठीक है ये हो गया ये हो गया अब आया ये ये देखिए ये किसके बीच लगा है C और B के बीच C और B के बीच तो C ये है B ये बना दिया मैंने C और B के बीच एक 10 ohm का यहां बना दिया अब नीचे वाला जो 10 ohm है ये कहां लगा है C और B के बीच ये लीजे नीचे से बना दिया C और B के बीच ठीक है अभी बचगाई किये यह किन पॉइंट के बीच लगा है 5 वाला बोले सर X और Y के बीच लगा है अरे ठीक है X और Y लेकिन X तो खुद A से जोइंड है Y तो खुद B से जोइंड है बीच में कोई रजिस्टर नहीं है तो आप कह सकते हो यह 5 वाला इधर से A से और इधर से B से जोइंड है नहीं 5 भी A और B के बीच लगा है यह A और यह B के बीच एक 5 ओम उपर से ऐसे नीचे वाला भी 5 ओम A और B के बीच लगा है A और B के बीच लगा है तो A और B के बीच नीचे बना दिया ऐसा करने पर अब आप देखिए जड़ा सरक्ट डाइग्राम बहुत ही सिंपल हो गया यह आप अपने आप कर सकते हैं हिंट दे रहा हूँ यह दोनों पैरलल यह दोनों पैरलल पैरलल का हो जाएगा 5 5 5 और 5 सीरीज में हो जाएंगे 10 5 10 और 5 का आप पैरलल में निकाल लेंगे इस फॉर्मले से 1 अपन 5 प्लस 1 अपन 10 प्लस 1 अपन 5 ठीक है इसको अपने आप करेंगे यह मैं सॉल्फ कर दे रहा हूँ प्रैक्टेस आप खुद भी करिएगा 10 आया इसका 5 2 प्लस 1 प्लस 2 5 अपन 10 is equal to यह तो 1 अपन आ रा गया आर निकालने के लिए से उल्टा करना पड़ेगा आंसर विल बी 2 ओम यह आपका equivalent resistance आ गया इन सब का मिलाके लेकिन question में meter की reading पूछिए कि current कितना होगा बेटर total current is equal to total voltage upon total resistance total voltage 10 है total resistance 2 आ गया तो लीजिए total current आ गया 5 ampere ठीके प्यारे समझ लिए नहीं समझ लिए इन दोनों का मिलाके 5 5 और 5 5 सीरीज में 10 और 5 10 और 5 parallel में करके equivalent resistance निकाल लेंगे ठीके प्यारे चलिए बढ़ते हैं हम अगले question पे ओके प्यारे आजाएए अपने अगले question पे ये फिर एक next level का question आ गया है इसमें फिर कोई एक नई चीज़ आ गया है एक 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 करके नई नई चीज़ में add करता जा रहा हो देखिए इसमें resistor के साथ-साथ capacitor भी आ गया ये अपने तरीके का अलग question है जिसका equivalent resistance, potential या current हमें निकालना होगा जब एक same circuit में resistor भी लगा होगा और capacitor भी लगा होगा समझ पारे हैं अभी देखिए कैसे करेंगे यहाँ पर आप देखिए question में पूछाएं the circuit shown find the potential difference across the capacitor capacitor के across potential difference पूछाएं इसका V कितना होगा वो पूछा है प्यारे ऐसे जितने भी questions होगे जिसमें resistor के साथ capacitor लगा होगा उसके लिए एक बात ध्यान कर लो when the current becomes steady steady का मतलब जब current constant हो जाए जब capacitor पूरी तरीके से जब charge हो जाता है तब उस circuit में current flow नहीं करता बोले sir क्या कह रहे हो ये कह रहा हूँ मान लें कि यहाँ पर एक capacitor के साथ register लगा है बैटरी से connected है जैसे ही switch on करेंगे बैटरी से current निकलना शुरू होगा और ये capacitor charge होने लगेगा इस पर charge आने लगेगा थोड़ा सा ऐसे देख लो ये इस तरीके से ये दो capacitor की plate है जब ये positive से connect करेंगे तो इधर positive charge आएगा तो induction की वज़े से इधर negative charge आएगा और इसके opposite side दूसरी तरफ plate के positive आएगा लेकिन ये positive यहाँ रोक नहीं पाएगा ये आगे भागेगा और इस wire में charges का movement होगा कब तक movement होगा जब तक यहाँ पे plate पे charges आते रहेंगे आते रहेंगे तब तक ये धर से charge ये धर से move करता रहेगा charge की movement से current भी बनता रहेगा यहाँ पे current बनता रहेगा रजिस्टर लगाए रेजिस्टर में भी current flow होगा अच्छा मैंने यहां positive की movement दे बोल दिये प्यारे actually positive charge move नहीं करते हैं सिर्फ समझाने के लिए मैंने बोला positive यहां से यहां आएगा और यहां से इसके धक्के की वज़े से positive यहां से negative में चला जाएगा movement होगी current बनेगा positive move नहीं करता है actually movement electrons की होगी फिलाल movement होगी current बनेगा तब तक जब तक यह charge हो रहा है एक बार जब यह fully charge हो जाएगा fully charge होने का मतलब इस पे और charge जब नहीं आएगा प्यारे जब और charge इससे आएगा ही नहीं तो यहां charge move ही नहीं करेगा और यहां से यहां चार्ज नहीं आएगा तो यहां से यहां क्या चार्ज जाएगा चार्ज की मोशन रुक जाएगी और चार्ज की मोशन होईगी नहीं चार्ज की मूवमेंट होईगी नहीं तो current भी flow नहीं होगा capacitor वाले circuit में अगर battery लगी है, DC लगा है तो current सिर्फ तब flow होता है during the time in which the capacitor is getting charged और discharge, एक बार वो पूरी तरीके से charge हो जाए, यह एक बार पूरी तरीके discharge हो जाए, उसके बाद charge की मूवमेंट नहीं होती यहां जितने भी questions होंगे resistor के साथ capacitor लगा होगा हम consider करेंगे कि यह steady state है, steady state का मतलब जितना भी capacitor को charge होना था, वो charge हो गया है अभी और charge वहाँ पर नहीं आ रहा है और और charge नहीं आएगा तो उसमें current भी flow नहीं होगा, current भी flow नहीं होगा का मतलब यह नहीं है कि यहां से ही current नहीं निकलेगा अरे यहां से तो निकलेगा resistor यह है, यहां तो जाएगा यहां से यहां होता हुआ, यहां तो जाएगा हाँ, जिस रास्ते capacitor है बीच में हवा है, बीच में gap है air bed conductor है, तो इस रास्ते circuit टूटा हुआ एक तरीके से तो यहां current नहीं जा पाएगा यहां current zero होगा लेकिन भाईया, यहां यहां तो सब current होगा ना, तो ऐसे case में, यहां कोई current होगा ही नहीं, तो पहली बात, यहां पे कोई current flow नहीं होगा, तो इस resistor के होने ना होने से कोई फर्क नहीं पढ़ रहा, जब इसमें current जाएगा ही नहीं, तो आप यह मान लीजें कि यह resistor यहां है ही नहीं, तो आप यह देखिए, यह जो capacitor है, इसके बीच potential difference पूछा है, तो यह capacitor किस points के बीच लगा है, C और F points के बीच लगा है, तो अगर इसका potential difference पूछा है, तो एक तरीके से हमसे पूछा है, VC minus VF, यह potential difference आप से पूछा है, VC minus VF, क्या यह बास समझ पा रहे हैं, अब यह मत कहना कि सर current नहीं है, तो potential difference कहां से होगा, अरे register में, register में अगर current नहीं है, तो potential difference भी 0 होगा, क्योंकि register के potential difference का formula IR होता है, अगर I0 है, तो potential भी 0 होगा, capacitor के potential का formula IR नहीं होता है, capacitor के potential का formula Q upon C होता है, तो अगर यहाँ पे कोई भी current नहीं है, तो क्या हुआ, charge तो store हुआ है ना, इसमें charge तो हुआ है ना, capacitance तो है ना, तो potential तो कुछ ना कुछ आएगा, अगर यहाँ पे कोई भी charge store हुआ है तो मैंने बुला था charge store हो गया steady state हो गया, fully charge हो गया है charge है, तो कुछ ना कुछ potential होगा वो potential difference हमने निकालना है, कैसे निकालें यह potential difference निकालने के लिए या तो formula QYC होता अगर Q दे रखा होता, C दे रखा होता तो उस formula पे हम जाते ना ही Q है, ना ही C है तब कैसे निकालेंगे potential difference तो आप देखेंगे कि कौन से दो points के बीच यह connected है C और F के बीच यह connected है, तो C और F के बीच का potential difference निकालेंगे कैसे, देखिए अगर आप किसी तरीके से यह निकालने VC और VD के बीच का potential difference निकालने, यानि VC माइनस VD निकालने, और D और F के बीच का potential निकालने VD माइनस VF निकालने, किसी तरीके से, तो हमारा VC माइनस VF आ जाना है फिर से बोल रहा हूँ, C और F के बीच potential difference निकालना है, तो आप एक common point ले लीजे, C और F का common point D ले लीजे, आप C से D का potential difference निकालने, D से F का potential difference निकालने, ये दोनों निकालने तो ये आई जाएगा, कैसे इन दो equations को अगर हम add करते हैं, तो माइनस VD प्लस VD कट जाएगा, और VC माइनस VF बच जाएगा, समझ गए, add कर देंगे add करने के लिए, इधर क्या होगा, पहले वो हमें चाहिए, वो कैसे निकालें देखिए, इस circuit को पहले आप simplify करेंगे यहां ऐसा करिए, इस वाले को यहां से हटा दीजिए, जो ऊपर 3 ohm है, ये 3 ohm इधर आपका कुछ है नहीं, इधर आपका 3 ohm यहां, VC माइनस VD हो, VD माइनस VF निकालने के लिए ही, ये पूरा जमेला कर रहे हैं, जो अम मैं करने वाला हूँ इस तरीके से ये 3 ohm ये 3 ohm, इस तरीके से नीचे 15 ohm ठीक है प्यारे, ये आपने circuit diagram बना दिया, ये वाला हटा के क्योंकि इसमें कोई भी current flow नहीं कर रहा है, ये point c है ये d है, ये f है अभी इसको और simplify कर सकते हैं current निकालने के लिए, हाँ कर सकते हैं उपर वाले दोनो series में, उपर वाले का हो जाएगा 6 और नीचे वाले का हो जाएगा 3 और 3 का parallel में 6 into 3 upon 6 plus 3 2 ohm हो जाएगा, डारेक लिख रहा हूँ 2 ohm हो जाएगा, इसका 2 ohm हो गया इसका 3 ohm, तो 2 ohm और 3 का मिला के equivalent resistance आगया आपका 5 ohm, equivalent potential है 15 volt, तो equivalent current आगया V upon R is equal to 15 upon 5 is equal to 3 ampere हमें ये पता चलिया कि total current कितना होगा, 3 ampere का current battery से निकलेगा बोले sir इससे क्या फाइदा, let's see क्या फाइदा होगा भी समझ में आएगा अब देखिए ये 3 ampere यहां गया 3 ampere जब यहां पहुचेगा प्यारे, तो 2 parts में divide होगा कुछ उपर जाएगा, कुछ नीचे जाएगा अब बता, उपर कितना जाएगा, नीचे कितना जाएगा वो कैसे निकाले, मान ले कि नीचे x गया और उपर मान लो चलो, उपर x गया नीचे फिर कितना जाएगा, 3 minus x 3 आ रहा था, 3 में से x उपर तो नीचे 3 minus x बेटा, यह current है, यह resistance है यह current है, यह resistance है, दोनों पैरलल में तो क्या seem होगा, दोनों पैरलल में तो potential same होगा, potential का formula i into r होता है, यानि i into r, x into 6 is equal to i into r यानि 3 minus x into 3 हो जाना है, i into r i into r, इससे आप क्या करोगे, 1 जा, 2 जा, 2 x is equal to 3 minus x, x is equal to आगया आपका 1 ampere x is equal to 1 आगया, यानि उपर 1 ampere जाएगा, और नीचे, अगर 3 में से 1 उपर चला गया, तो नीचे कितना जाएगा, 2 ampere, तो देखें 3 ampere में से 1 ampere उपर जा रहा है, वो मैंने यहां बना दिया और 2 ampere यहां जा रहा है current के distribution से क्या फाइदा हुआ, कि उपर जो 1 ampere जा रहा था प्यारे, यहां 1 ampere है, तो यहां भी तो 1 ampere होगा और 1 ampere इधर से, 2 ampere इधर से 1 और 2 मिल जाएगे, तो इधर कितना हो जाएगा, जी हां 3 ampere फिर से हो जाएगा, बोले सर इसका फाइदा इसका फाइदा यह, कि हमें C और D के बीच potential difference निकालना था potential difference का formula होता है I into R कोई 2 points के बीच potential difference निकालना है, तो देखे उसके बीच register कितना है, उसका potential difference का formula IR होता है तो VC-VD का I into R होगा इसलिए हमें I चाहिए था तो I into R मैं यहां लिख दे रहा हूँ VC-VD is equal to I into R यानि 1 into 3 is equal to 3 V ऐसे ही हमें D और F चाहिए तो ज़रा देखें D और F के बीच कौन सा resistor है, 3 Ohm का है, इसका potential difference निकालने के लिए, फिर formula I into R, यानि 3 into 3 is equal to 9 V, यह लीजए यह दोनों आ गए, इसलिए हमने यह मार्थमाम current की पूरी calculation करी, कि किस register में कितना current है, ताकि हम इन दोनों का I निकालके, I into R, I into R करके potential difference निकाल सकें लो, अब simply add कर दो, minus VD plus VD कर जाएगा, VC minus VF add कर आएगा तो 9 plus 3 12 V हो गया, तो यह लीजए, C और F के बीच 12 V potential difference आ गया यानि इस capacitor का potential difference भी 12 V हो जाएगा 12 V हो जाएगा, question आगे कह सकते थे, कहते कि अगर इसका capacitance इतना है, कुछ भी दे देते जैसे 2 microfarad, तो बताओ इस पे charge कितना store होगा, तो charge भी निकाल देते, Qs equal to CV से CA है, VA है, C into V कर देते 24 micro coulum इसका charge भी हो जाता, अगर seat दे रखा होता, तो तो प्यारे, यह आप देखवा रहे हैं कि यह capacitance है, और resistor दोनों को साथ में कर दिया, पिछली unit में capacitance पढ़ा था, इस unit में resistance पढ़ा है, दोनों को मिला दिया वो unit अलग थी, यह unit अलग है, competitions में प्यारे यही होता है, सारे concepts आप 12 में पढ़ते हो, लेकिन competitive exams में, वो सारे concepts को मिला के कई concepts को मिला के, कोई भी question बना सकते हैं, कोई ऐसे question आ सकते हैं, जिसमें एक ही chapter नहीं अलग-अलग chapter के, अलग-अलग units का एक साथ concept लग सकता है, उसके लिए आपको concepts clear होने चाहेंगे, physics रटने वाली चीज नहीं है, concept clear है, तभी आपको चीजे याद रहेंगी, और उस चीज को, concept को आप question में apply कर पाओगे, फिलाल तो इसलिए, physics से डरिये मत, physics से प्यार करिये, और मजे करिये, ठीक है, चलिए बढ़ते हैं, अगले question पर जब तक आप ये अपने आप करिये, ओके फ्यारे अगले question पर आजाएए, अगला question भी कुछ पिछली तरीके के question पर based है, pause करके सामने question है, अपने आप करने की कोशिश करिये, नहीं हो तो ही आगे बढ़ियेगा, question क्या बोल रहे है battery of EMF 10 volt, ये 10 volt की battery है is connected to a resistance as shown, ठीक है ये 1 ohm का resistor है, 3 ohm का है 3 ohm and 1 ohm, ये point A और ये point B, ये C और ये D और ये 10 volt की battery लगी है, ठीक है बोल रहे हैं, find the potential difference between point A and point B A और B के बीच potential difference निकालना है, प्यारे, फिर से सुनिए concept क्या है, अगर A और D के बीच potential difference निकालना होता तो A और D के बीच आप देखते एक resistor लगा है, और resistor जहां भी हो, अगर उसका हम current निकालने कि इसमें current कितना है, तो I into R कर दे तो V निकालाएगा, किसी भी दो point के बीच अगर potential difference निकालना है तो उन दो points के बीच आप देखिए क्या लगा है, resistor लगा है तो potential difference का formula IR हो जाएगा capacitor लगा है तो उसके potential difference का formula cube IC हो जाएगा, जैसे आपने पिछली unit में पढ़ा था लेकिन यहाँ अभी resistor की बात कर रहे है resistor लगा है, तो I into R हो जाएगा उसके लिए हमें I चाहिए होगा फिलाल हमें इसके across potential difference नहीं पूछा है A और B के बीच across पूछा है potential difference अरे A और B के across तो कोई resistor लगा ही नहीं है प्यारे, अगर यहाँ पर एक resistor लगा होता तो इसका I into R कर देते तो potential difference आ जाता A और B के बीच लेकिन ऐसे कोई भी question द्यान सुनो द्यान से सुनो, note करो, register करो अपने दिमाग में कि सर ने बोला, ऐसे दो points के across जब भी potential difference पूछा है जिन दो points के across कोई भी resistor नहीं लगा है जिन दो points के across कोई भी resistor नहीं लगा है ऐसे दो points के across potential difference निकालने के लिए कोई एक तीसरा point हम consider करते हैं जो A और B से common हो जैसे, ऐसा question मैंने एक capacitor में भी कराया था अगर आपको ध्यान हो, नहीं कराया तो फिर से देखिए, इन दोनों का common point एक C है यह ऐसा point है, जो A से भी connected है और B से भी connected है ऐसी एक common point D भी है, जो A से भी connected है और B से भी connected है तो आप चाहे इसको consider कर लो, चाहे इसको consider कर लो तो जब उन दो points के across कोई resistor नहीं लगा है तो एक तीसरा point आप consider करोगे और इन दोनों points का अलग-अलग उसके across potential difference निकालोगे मतलब A और C के across निकालोगे B और C के across निकालोगे इससे क्या होगा आप देखिए A और C के across जब potential difference निकालोगे तो VC-VA लिखोगे या VA-VC लिखोगे पहली बात तो यह obviously जो बड़ा potential है उसमें से छोटा लिखोगे बताओ C higher potential पे होगा या A obviously C वाला positive तरफ से connected है तो इसका potential high होगा और जैसे जैसे हम आगे जाते जाएंगे points का potential degrees होता जाएगा तो A का C का potential high होगा A का कम होगा तो पहले हम VA-VC निकालेंगे ठीक है ऐसे ही फिर C का B से निकालेंगे VC-VB अगर हम किसी तरीके से VC-VA, VC-VB निकाल दें तो हम A और B के बीच का potential difference जो हमें निकालना था VA-VB वो निकाल पाएंगे कैसे इन दोनों equations को add करतें, minus VC plus VC cut जाएगा और VA-VC बच जाएगा, तो यह वही तरीका है जैसे पहले किया था, लेकिन बाताई कैसे निकालें, VA-VC का formula IR, इसका भी formula IR, यहाँ पे resistors का नाम दे दो, यह R1 है, यह R2 है, यह R3 है यह R4 है, तो जब C और A के बीच निकालना है, तो resistor R1 लेंगे, तो current भी I1 लेंगे, C और B के बीच potential difference निकालना है, तो R3 लेंगे, तो current भी इधर का I3 ही लेंगे तो resistance तो दे रखे हैं लेकिन current नहीं दे रखे हैं तो पहले हमें उपर और नीचे का current निकालना पड़ेगा, simple सा concept है, current निकालने के लिए पहले इसे simplify करो, 1 और 3 series में है मिलाके हो गया, आपका 4 ohm और नीचे 3 और 3 और 1 है, मिलाके हो गया 4 ohm, total resistance हो गया आपका 2 ohm, 4 और 4 parallel का total voltage है, आपका 10 volt तो total current आपके पास आगया total current आगया आपका कितना, V upon R is equal to 10 upon 2 is equal to 5 ampere, यानि इधर से 5 ampere का current निकलेगा, और ये 5 ampere का जब यहाँ पहुचेगा, तो दो टोकडों में divide होगा, जितना उपर resistance उत्ता ही नीचे, तो आधा current, 5 ampere उपर चला जाएगा, और 5 ampere नीचे चला जाएगा, तो प्यारे यहाँ पे जब उपर 5 ampere जाएगा तो लो, अब जल्दी से इसमें डाल दो यह हो गया आपका कितना I1 into R1, उपर है 2.5 into 1, यह हो गया 2.5, और यह हो गया आपका I3 into R3, 2.5 into 3 यानि 7.5 इन दो equations को add कर दो, plus VC minus VC कट गया, VA minus VB आपका आगया, इन दोनों को plus करके, कितना 10 और यही आपका answer हो गया, potential difference जैसे मैंने C point लेके किया है, प्यारे, आप C point ना लेके, आप D point लेके करो, और मुझे बताओ कि answer सेम आ रहा है कि नहीं ठीके प्यारे, कर गिए अपने आप, फिर हम बढ़ेंगे, आके ओके प्यारे, आजएए अपने अगले question पे, simple सा question है यह सारे इस तरीके question मैंने Capacitance वाले chapter में कराये थे, अब वो Capacitance की जागे register हो गए है, क्या बोल रहे हैं तीन register है, 2R, R और R, 2R, 2R और R, ऐसे लगे हैं और यह दो point ऐसे हैं, दो point यह दोनों नहीं हो सकते हैं, क्योंकि इन दोनों के बीच में से तार निकलना है, यह दोनों नहीं हो सकते हैं, यह सीरीज में नहीं है बट इसका मतलब यह नहीं है कि यह parallel में है, अगर आपको पता है तो आप direct कर सकते हैं, नहीं पता है तो देखिए कैसे करेंगे, आप ये देखिए कि सबसे पहले 2R वाले की बात करें, जो 2R सबसे पहला वाला जो register है, ये किन दो points के बीच connected है, इधर से A और इधर से C से connected है, ये A और C के बीच connected है, ये बना दिया, अब आए इस 2R वाले पे, दूसरे 2R पे, ये जो दूसरा 2R है प्यारे, ये देखिए किसके बीच connected है, इधर से C और इधर से D, तो ये C और D के बीच connected है, लेकिन प्यारे, D point खुद A से connected है, और बीच में कोई register नहीं लगा है, जिसका मतलब ये है कि D और A will be at same potential, और same potential पे है, तार जुड़ा हुआ है, कोई register नहीं है, तो D और A को हम A कही point मान सकते हैं, D और A अगर एक ही point है, A की point जोड़े हुए है, लंबा तार इतना कर दिया है, तो क्या हुआ, point तो A की है, तो हम ये कहने की बजाए कि ये वाला C और D के बीच connected है, हम कह सकते हैं, ये वाला C और A के बीच connected है, यानि अगला वाला 2R भी, C और A के बीच connected अब बाता ही, इस वाले की, ये किस के बीच है, D and B के बीच, लेकिन अगर आप देखिए, D वाला point तो खोद A से connected है, तो हम कह सकते हैं, इधर से D वाला A से connected है, और B वाला खोद C से connected है, तो D की जगे A लिख सकते हैं, और B की जगे C लिख सकते हैं, तो ये वाला R रजिस् तो तीसरा वाला जो R है, वो भी हमने A और C के बीच बना दिया, अब साफ साफ 2R, 2R और R पैरलल में होगा, इसका equivalent resistance निखालने के लिए, 1 upon R' is equal to 1 upon 2R, plus 1 upon 2R, plus 1 upon R कर दीजे जल्दी से, 2R, 1 plus 1 plus 2 is equal to 5, 3, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4, 4 upon 2R, ये 1 जा 2 सा, ये आपका 1 upon R' आया, तो R' ये आपका equivalent resistance आ गया, समझ, पारेयो कैसे करना है, ठीक है प्यारे, जल्दी से हम बढ़ते हैं, अगले question पे, देखिए, क्या है अगला question, बोल रहे हैं, बहुत ही अलग तहीके का अभी आ गया है प्यारे, देखिए थोड़ा सा खतरनाक लग रहा है, कह रहे हैं कि इसका equivalent resistance निकालिए, equivalent resistance कौन series में, कौन parallel में चरह बताईए, प्यारे, कोई series में लग रहा है, कोई नहीं है, ये दोनों series में है, बीच में सीपार निकल लग ला है, कोई series नहीं है, पैरलल है नहीं, वो भी नहीं, क्यों ऐसे दो register देख हैं, जो same two points के बीच connected है, कोई बही ऐसा रेजिस्टर नहीं है जो सीम टू पॉइंट्स के बीच जैसे ये वाला रेजिस्टर आप देखिए ये इन दो पॉइंट्स के बीच है जबकि ये वाला इन दो पॉइंट्स के बीच कोई भी रेजिस्टर सेम टू पॉइंट्स के बीच अगले lecture में start करने वाले हैं, description box में उसका link दे रखा है, बहुत ही मज़ेदा topic है, detailing तो वहीं बताऊंगा मैं, लेकिन short में आपको बता दो, wheat stone bridge क्या होता है, मैंने आपको बताया था, अगर कभी भी, दो register ऐसे connected हैं उपर, और दो register नीचे connected हैं ऐसे, और इन दोनों के बीच वाले point से, एक register और connected है, एक bridge की तरहे इस तरीके से, तो इसे हम कहते हैं wheat stone bridge, अगर ये इस तरीके से battery से ऐसे लगा हुआ है, इसका resistance R1 है, इसका R2 है, इसका R3 है, इसका R4 है, और बीच में R5 है, इस circuit में कोई भी register ना ही series में है, ना ही parallel में है, लेकर यहाँ पे एक बात ये होती है, कि अगर ये register और ये register, R1 अपॉन R3 का ratio ले लें, और इसका ratio ले लें, R2 अपॉन R4 का, अगर इसका ratio और इसका ratio equal आता है, तो ऐसे wheat stone bridge को हम कहते हैं, balanced wheat stone bridge, और balanced wheat stone bridge में, ये ratio equal होने पर, बीच में कोई current flow करता ही नहीं है, क्यों नहीं करता है, वो अगले topic में पढ़ने वाले हैं, उसकी पूरी detailing है, लेकर अगर यहाँ direct बोलों की, बीच में कोई current flow करेगा ही नहीं, तो जिस resistor में कोई भी current flow नहीं कर रहा है, उसके होने से कोई फर्क नहीं पड़ रहा, इससे अच्छा उसे हटाई दें, उसका वजूद मिटा दें, ये लो मिटा दिया वजूद, बोले sir ऐसा क्यों, ऐसा करने इससे प्यारे हैं, हमें साफ साफ देखने लगा, कौन series, कौन parallel, आप देखें, इसका current, अगर कुछ नीचे भी जाता, इधर भी जाता, तो इसका current, divide हो जाता इधर इधर, फिर ये दोनो series नहीं रह पाते, लेकर, यहाँ अब बीट में, कोई current जाई नहीं रहा था, तो जितना इधर current है, उतना ही इधर current जाएगा, तो ये एक wheat stone bridge बनेगा, जिसमें बीच वाले को हम हटा सकते हैं, यहाँ शायद कुछ ऐसा ही है, let's see, देखें, bridge बन रहा है क्या, एक ये resistor है, एक ये resistor है, जैसे उपर थे उपर दो, और नीचे दो, और ये नीचे दो, उपर दो के बीच वाले जो points है, जैसे उपर दो के बीच वाला point, नीचे दो के बीच वाला point, उपर दो के बीच वाला point, नीचे दो के बीच वाला point के बीच में, बीच में एक resistor यहाँ लगा है, तो ये एक, दो, तीन, चार, पाँच, ये wheat stone bridge बना रहा है क्या ये balanced है ये R है सबका resistance equivalent R है R R R R R तो this upon this कितना आएगा R upon R हो जाएगा 1 और this upon this कितना आएगा R upon R हो जाएगा ये भी 1 जब दोनों 1 हो गए R upon R upon R 1 हो गए तो बीच वाले को हटा देंगे और बीच वाले को अगर प्यारे हटाएंगे तो कैसा हो जाएगा diagram कुछ आप देखिए कुछ मैं इस तरीके से यहां बना रहा हूँ कैसा हो जाएगा जरा आप देखिए बीच वाले को अगर हम हटा दें ये लीजे ऐसे था ऐसे था ऐसे था और ये ऐसे था बीच वाला अगर हम हटा दें तो देखिए जरा साफ साफ ये दोनों सीरीज में हो गए आर और आर का सीरीज में कितना हो जाएगा आर और आर का हो जाएगा टू आर ठीक है और ये दोनों आर और आर ये भी कैसे हो गए सीरीज में और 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 का कितना हो जाएगा 2R और ये नीचे R है ही है ये तीनों अब साफ देख लीजे पैरलल होगा है पैरलल का भी आप निकाल लेंगे 1 upon R is equal to 1 upon 2R plus 1 upon 2R plus 1 upon R अभी आपने सेम किया था डारेक्ट लिख दे रहा हूँ R आ जाएगा आपका R by 2 यानी 0.5R समझ भा रहे हैं कैसे करा इसको तो प्यारे नोट कर लिजे डायक्राम बहुत ही famous question है exams में पूछ लिया जाता है जिस basis पे है उसकी detailing अगले question में होने वाली है ठीक है प्यारे अभी चलते हैं हम अगले question पे तो प्यारे आजाएए अपने अगले question पे अगला question आपके screen पे सामने बोल रहे है calculate the equivalent resistance between points A and B of the network of resistors shown here प्यारे यहाँ पे इस तरीके से point P और Q के बीच एक दो तीन चार पांच छे resistors हैं छे resistors का equivalent resistance निकालना है थोड़ी देर के लिए pause मारिये और मेरा आगे की कही हुई बात सुने बिना अपना दिमाग चलाईए और देखिये हम इसका resistance कैसे निकाल सकते हैं क्या ये एक weed stone bridge बन रहा है क्या ये series में हैं क्या ये parallel में हैं किस तरीके से कर सकते हैं थोड़ा सा दिमाग दोड़ाईए अपने दिमाग के पुर्जों को हिलाईए तो समझ में जादा अच्छा आएगा फिलाल बोले आप देखिये अगर pause करके आ रहे हैं तो आप इसमें कौन से series या parallel में हैं आप सबसे पहले तो ये देख लो प्यारे कि ये weed stone bridge नहीं है हर जगा weed stone bridge लगाने मत बैठ जाना weed stone bridge तब बनता है जब 5 resistors दो उपर दो नीचे और एक बीच में हो क्या यहाँ कुछ ऐसा है क्या दो ऊपर दो नीचे और एक बीच में है ऐसा कुछ नहीं है इस तरीके से नहीं है ये weed stone bridge नहीं है यहाँ पे आप देखिये बहुती simple सा इसका solution है आप ये वाला R देखिये कि किंदो points के बीच है B और A के बीच जबकि ये वाला R देखिये किंदो points के बीच है इन दो points के बीच लेकिन ये इस से जुड़ा है ये वाला इस से जुड़ा है तो हम कह सकते हैं ये वाला resistor भी A और B के बीच जुड़ा हुआ है चुकि ये और ये दोनो A और B के बीच गए parallel हो गए जो r और r का parallel में निकालेंगे हम तो r और r का parallel में क्या निकलने वाला है जी हाँ r y 2 तो आप देखें a और b के बीच में ये जो दो resistors है इनका मिलाके आ जाएगा r y 2 तो मैं यहां पे इस तरीके से ऐसे लिख देना है ऐसे ही बिलकुल इधर जैसे ये वाला और ये वाला देखिए ये दोनों इधर से A और C के बीच connected है और ये वाला भी A और C के बीच आर और आर पैरलल में होने से A और C के बीच equivalent resistance RR का फिर से इधर हो जाएगा R by 2 और वही इधर हो जाएगा R और R का मिलाके B और C के बीच R by 2 ये लिजे ये B और ये C, B के इधर है P, C के इधर है Q, अब बहुत simple सा हो गया आप तो कर सकते हो ना कर लो, प्यारे R by 2, R by 2 series में हो गए, इसका R by 2, R by 2 का R हो जाएगा उपर और नीचे है आपका R by 2 R by 2 और R parallel में resultant resistance निकालने के लिए R into R by 2 upon R plus R by 2 कर दो ये हो गया R into R by 2 upon ये हो जाएगा आपका 3 R by 2, 2 से 2 cancel कोर दो, R से R कौच दो, R by 3 इसका answer हो गया, तो देखने में जो इतनी खतरनाक picture लगती है, horror movie, वो असलियत में तो बहुत ही अच्छी प्यार भरी होती है, तो प्यार करिए physics से, confidence रखिए, अपने आप चीजे solve होंगी, दिमाग अपने आप चलेगा, confidence आएगा सिर्फ practice करने से, और खुद हाथ से करने स इसलिए जो भी करा रहा हूँ, खुद जरूर करिएगा, यह नहीं कि बस यह देख लिए, और हाँ सर समझ में आ गया, और practice के करेंगे, यह तो आपने करा दिये, बिटा जो मैं करा रहा हूँ, वो खुद हाथ से जरूर करा करिए, assignment sheet में से, print लेके, एक साथ वहाँ दे लखे हैं, और बोले हैं कि इन तीनों का equivalent resistance निकालिए, किन points के बीच, A और B के बीच, दिखने में फिर बड़े खतरनाक लग रहे हैं, लेकिन यही complex circuit diagrams को किस तरीके से simple way में करके, आपके सामने इसका answer परोसा जाए, देखिए जरा, प्यारे, इसके A और B के बीच equivalent resistance निकाल इसको थोड़ा सा हम modify करेंगे, ताकि easily यह समझ में आ जाए, आप यह देखिए, यहां कुछ ऐसे points हैं, जिन points के बीच, तार तो लगे हैं, लेकिन resistance नहीं लगा है, जैसे यह point और यह point, बीच में कोई resistor लगा ही नहीं है, तो प्यारे, इन दोनों को हम एक point मान सकते हैं, ऐस है, इस point का नाम A दे दो, इसका C दे दो, इसके और इसके बीच कोई resistor नहीं लगा है, तो दोनों का potential सेम होगा, तो जो यह point है, वही point यह होगा, और वही point यह होगा, और यहां से यहां तक हर point BB होगा, जहां पे बीच में कोई resistor नहीं है, तो वो सारे point सेम होगे, चाहिए, इन दोनों को आप एक साथ जोड सकते हो तो जोडने की बज़े नाम ही रख दो ना दोनों का B B B ठीक है प्यारे समझ पारे हो एक बाद फिर से बोल रहा हूँ यह रजिस्टर बीच में नहीं है तो जो इसका potential है वो इसका potential है तो इन दोनों को आप बिलकुल चिपका दो चिपका होगे तो थोड़ा time लगेगा इससे अच्छा यह है दोनों point A की होंगे तो इसका नाम भी B लिख दो इसका नाम भी B लिख दो अब देखो कितना असान हो गया यह वाला जो register है यह वाला यह किन दो points के बीच है A और C के बीच A और C के बीच आपने एक resistor लगा दिया R ठीक है यह वाला जो हो गया resistor अब यह वाला किसके बीच लगा हुआ है प्यारे यह लगा है B और C के बीच B और C यह C है इधर बना लो B बी और सी के बीच एक रजिस्टर लगा दिया आपने ये आर ठीक है ये भी हो गया अब आया ये वाला ये वाला किसके बीच लगा है बी और सी के बीच लो तो लो बी और सी के बीच लगा है तो ये बी और सी के बीच एक और लगा दिया ये वाला किसके बीच लगा है बी और C के बीच इदर B इदर C तो लो B और C के बीच एक और लगा दो लो यह हो गया अदे अब देखो यह circuit diagram को modify करके ऐसे कर दिया तो एकदम समझ में आ गया अरे sir कौन से series कौन से parallel तो यही करना है आपको modify करना नाम करण करके points देखके कौन से same points है साफ साफ R R R parallel में होगा यह R by 3 हो गया इसका मिलाके जो R by 3 आएगा और यह आगरे R है यह दोनों series होगा है series R by 3 प्लस R कर दो जल्दी से कितना हो जाएगा 4 R by 3 यह first का answer हो गया ठीक है प्यारे अगले पे आईए pause करके यह वाला अपने आप करने की कोशिश करिए और अगला वाला भी मुझे उमीद है आप 100% कर ही देंगे चलिए विश्वास रखी और करिए नहीं तो आगे देखिएगा बोल के रहे हैं A और B के बीच निकालना है फिर वही काम करना है यह B यहां से connected है बीच में कोई resistor नहीं है तो यह A की point होँगे जो इसका potential वही इसका potential सीम potential होगा तो इस point का नाम भी B रख दें इस point का नाम भी B रख दें इस point का नाम भी B इस point का नाम भी B यह वाला resistor सबसे पहले यह वाला बना रहा हूँ R, जरह देखना किन दो points के बीच connected है A और B के बीच, ठीक है ये वाला हो गया, अब ये वाला R किसके बीच connected है, A और B के बीच A और B के बीच, तो लीजे A और B के बीच एक और बना दिया, ये भी हो गया ये वाला किसके बीच connected है, A और B के बीच ये लो A और B के बीच एक और बना दिया R ये भी हो गया ये वाला किस के बीच है A और B के बीच A और B के बीच एक और बना दो A और B के बीच अरे सारे के सारे मिलाके direct rय 4 हो गया कितना इजी है دیکھो, उस देखने में कितना typical लग रहा था आप बना सकते हो और यह पैरलल में है अगर समझ में आ रहा है मज़े आ रहा है तो जल्दी से एक pause मार के एक like बटन तो बनता ही बनता है जल्दी से like कर दो और कुछ ना कुछ comment जरूर लिखते रहा करो जहां पे भी लगे कि अरे सर मज़े आ गए तो वहां पे comment लिखके कुछ बता दिया करो ताकि हमें भी confidence आ जाएगा कि हाँ जो हम पढ़ा रहे हैं आप तक पहुँच रहा है और बढ़िया से पहुँच रहा है मज़े आ रहे हैं आपको और आपके बाहने दूसरे लोगों को भी ये video सर्च करने में असानी होगी फिलाल आगे बढ़ते हैं बात आई ही प्यारे कि इस तरीके से A और B के बीच निकालना है अरे एक उपर रास्ता एक नीचे रास्ता एक उपर रास्ता एक नीचे रास्ता और ये बीच में जुड़ा हुआ अरे ये तो bridge लग रहा है बीच में से एक उपर एक नीए एक उपर इस तरीके से ऐसे एक एक फिर एक एक नीचे और बीच में जुड़ा हुआ ये तो weed stone bridge है प्यारे आप इसे थोड़ा सा simplify कर लो साफ साफ ये दोनों series में है आर और आर का मिला के एक लिख लो एक लिख लो आर और आर का मिला के 2R अब आप ये देखिए कि ये weed stone bridge कहीं balance तो नहीं है अरे देखो this upon this this upon this this upon this आएगा आर अपॉन आर जो की 1 हो जाएगा ये भी आर अपॉन आर 1 हो जाएगा और प्यारे ये तो ratio same आ रहा है और जब same आता है balance weed stone bridge की condition satisfy होती है उसमें beach वाले part में bridge में कोई current नहीं जाता फिर से बोल रहा हूँ क्यों नहीं जाता उसकी derivation concepts अगले lecture में मिलने वाले हैं फिलाल beach में अगर कोई current जाएगा नहीं तो beach वाले को हटा दो इसको हटा ही दो जब इसमें कोई current नहीं है इधर से इधर current जाएगा ही नहीं जितना इधर है उतना ही आगे जाएगा तो जितना इधर उतना आगे तो ये दोनों कैसे हो गए series में हो गए बीच वाले को हटा दो उपर वाले series में आर और आर का मिलाके 2R R और R का मिलाके 2R और 2R और 2R को पैरलल में रख दो 2R by 2 is equal to R answer low direct इस तरीके से solve कहो सकता है ये ठीक है फिलाल प्यारे अपने आप करिए pause करके फिर हम चलेंगे अगले question पे अगला question देखिए प्यारे क्या बोल रहे हैं बहुत ही बेतरी level बढ़िया बढ़िया question आ रहे हैं देखने में circuit बहुत बढ़े हैं लेकिन solve चुटकियों में होने वाले हैं अभी तो जो हम करा रहे हैं वो फिर भी कुछ नहीं है आगे और खतरनाक आएंगे और अगले lecture में तो और खतरनाक से खतरनाक numerical आने वाले हैं वहाँ पर और मज़े आएंगे फिलाल देखे क्या बोल रहे हैं यहाँ पर find the resistance between points A and B and A and C of the network shown यह network है दोनों same network है यह A, D, C और B चार points है equal resistors है 10-10 ohm के कह रहे हैं A, first part में A और B के बीच equivalent resistance बताओ A और B के बीच equivalent resistance बताने का मतलब कि A और B के बीच अगर हम battery connect करेंगे तो इसके बीच current को रास्ते में कितनी equivalent रुकावट मिलेगी वो निकालना है फिर से बोल रहा हूँ जिन दो points के बीच भी equivalent resistance पूछा है इसका मतलब यह होता है कि अगर उन दो points के across battery connect करेंगे तो current जाएगा तो उसके रास्ते में total कितनी रुकावट आने वाली है उसे हम equivalent resistance कहते हैं तो उन दो points के बीच imaginary आपने एक battery लगा दी अब आप यह देखें ऐसे लगाने पर यहाँ पर दो resistor आपको ऐसे चुनने हैं जिन दो resistor में कोई current flow करेगा ही नहीं current जाएगा ही नहीं दो ऐसे resistor यहाँ है जब battery join करेंगे तो उन दो resistor में current जाना ही नहीं है जरा देखिये पहचानी है अगर यह पहचान दिया तो इसका equivalent resistance निकालना चुटकियों का खेल हो जाएगा जरा देखिये प्यादे यह इस तरीके से current यहाँ गया यहाँ से दो parts में divide होगा इधर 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 आएगा इधर जाएगा इधर जाएगा ना यही बात है इधर नहीं जाएगा क्यों नहीं जाएगा क्योंकि यह वाले point के आगे तो circuit टूटा हुआ है कहीं से जुड़ा हुआ ही नहीं है खाली हवा में जूल रहा है जब circuit complete ही नहीं है तो प्यारे current इधर नहीं जाएगा यहाँ से आगे जाएगा यहाँ से आगे जाएगा उपर से नीचे आएगा इस तरीके से या नीचे से उपर जाएगा कहीं भी जाएगा नीचे से उपर नीचे से भी चाएगा लेकिन उपर या नीचे में से जिसका current भी जाएगा बड़े में से छोटा current cancel हो जाएगा resultant एक ही direction बचेगी current की तो वो depend करेगा उपर का current जाएगा या नीचे का यहाँ पर हमें assume कर लें कि चलो नीचे का current जाएगा तो यहाँ से इधर गया और इधर से इधर गया इधर से इधर गया और इधर मिलाके यह इधर गया और इधर से बैटरी और यह देखो यह वाला register तो फिर रह गया यह circuit complete नहीं है हवा में जूल रहा है तो इसका current इधर नहीं जाएगा तो बेटा यह दो register यहाँ पे current ही नहीं जा रहा है तो हम इन दोनों को consider नहीं करेंगे और जब consider नहीं करेंगे तो सिर्फ यह वाला circuit जो मैंने marker से बनाया है सिर्फ इसी में current flow करेगा तो आप इसका equivalent resistance निकाल लीजिए अब आप निकाल सकते हैं बड़ी असानी से साफ साफ आप देखवा रहें यह तीनों सिर्फ हैं तो ओरली हो जाना है 10, 10, 10 सिर्फ में हो गया 30 और इसका जो 30 आएगा 30 और 10 parallel में हो जाएगा 30 into 10 upon 30 plus 10 यह हो जाएगा आपका 15 by 2 और यह जो इसका मिलाके 15 by 2 आया वो 10 और 10 सिर्फ में हो जाएगे तो resultant हो जाएगा 10 plus 15 by 2 plus 10 is equal to 27.5 ohm ठीके प्यारे यह आपका पहला पार्ट आगया अगली पार्ट पे आईए अभी पूछ रहें A और C के बीच अब यह वाला थोड़ा सा पॉस करके फिर अपने आप करिए A और C के बीच फिर दो रजिस्टर ऐसे देखिए कि जिसमें current flow नहीं करेगा उसके लिए आप imaginary battery लगाए तो कौन से दो ऐसे रजिस्टर है जो हवा में जूल लाएं जिनका circuit complete नहीं हो रहा है जिसरफ current नहीं जा पाएगा आप देखिए साफ-साफ एक यह इधर टूटा हुआ है इधर कोई circuit complete नहीं है तो इसमें current नहीं जाएगा और इधर से B हवा में जूल लाएं यह circuit complete नहीं है तो इसमें current नहीं जाएगा इसे और इसे हटा दीजिये और हटाते ही इन दोनों को साफ साफ दिख रहा है प्यारे जैसे इधर से मैंने ये हटाया तो ये दोनों सीरीज हो गए इधर से हटाया तो ये दोनों सीरीज हो गए तो देखें ये दोनों सीरीज का 20 ये दोनों सीरीज का 20 जिसका हो जाएगा 30 तो प्यारी ये सब oral question होते हैं जो आप ऐसे ही देखके कर सकते हैं multiple choice question competition में आते हैं चुटकियों में solve करने हैं 30 second के अंदर इसका answer निकालना है आपको तो उसके लिए practice होना चाहिए मेरे को समझाने में तो इत्ती देल लग रही है लेकिन शायद आप खुद करने बैठेंगे तो शायद 10 या 15 second के अंदर आपको solve कर लेना है ठीक है फिलाल तयार हो जाएए अपने अगले question के लिए ये diagram सब copy पे बना लीजे अपने आप पर ये हम चलते हैं अगले question पे फिलाल क्या बोले हैं बोले हैं भाईया कि find the effective resistance between points A and B of the network as shown प्यारे ये आपको एक network दे रखा है यहाँ पे बोल रहे हैं इसका equivalent resistance निकल लिए आग्या खोतरना question अरे भाईया एक दो तीन चार पाँचे साथ आठ नौ दस रिजिस्टर सब क्या कर रहे हो क्या करवाओगे आज आप क्या गिरवाओगे बियोश हो के अरे प्यारे ये भी चुटकियों का ही है सवाल ओरल है ओरल करने वाले हो आप कुछ लिखने की भी जरुवत नहीं पड़ेगी ऐसा सवाल है ये तो यही इस lecture की beauty है आखरी तक देखते रहो और देखने के बाद साथ साथ में करना भी है नहीं कर रहे हो तो बाद में पूरा खुद करना तब ही मज़े आएंगे आगे अपने आप निकालने लगोगे फिलाल प्यारे ही आप देखो कैसे करोगे यहाँ बिटा एक उपर एक के बाद एक एक नीचे एक के बाद एक और जो उपर गए हैं और जो नीचे गए हैं उनके बीच में अरे कौन से टाप है? येस, wheat stone bridge wheat stone bridge बन रहा है एक यहाँ पर और एक यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही बन रहा है दो wheat stone bridge का question हो गया यहाँ पर देखो कहीं यह balance तो नहीं है balance तो नहीं है अरे आर अपॉन आर आर अपॉन आर यह one हो गया आर अपॉन आर यह भी one हो गया अरे यह तो balanced हो गया तो बीच वाला यहां से हटा दोगे ऐसे ये अपॉन ये ये अपॉन ये आर अपान आर आर अपान आर ये भी बैलंस दे तो बीच वाला हटा वाला हट जाए तो कुछ ऐसी figure आ जानी है देखो मैंने बीच वाला बीच वाला हटा दिया ऐसी figure आ गई अब ये तो अपने आप कर लेना है ओरली ओरली R और और सीरीज में हो गए उपर का हो गया 2R R और R सीरीज में हो गये इसका हो गया 2R इसको सीरीज में मत कर देना प्यारे ये ये के बीच में ऐसे तार निकल लए है ये दोनों सीरीज नहीं है ये दोनों सीरीज नहीं है तो सर कैसे करेंगे आप ये देखिए ये वाला जो resistor है ये वाला R में यहां बना रहा हूँ R ये किसके बीच connected है G और D के बीच या तो ये बोलो G और D या ऐसे भी तो बोल सकते हो G तो खुद A से connected है और बीच में कोई तार भी नहीं है ये A point यहां है यहां से यहां कुछ नहीं है तो इसे भी A कह सकते हो इसे भी A कह सकते हो आप यह कह सकते हो ये वाला G और D के बीच connected है या बोल दो ये A और D के बीच connected है A और D के बीच तो ये लिजे A और D बना लिया ऐसे ही ये वाला भी किसके बीच connected है A और D ये लो नीचे से बना लिया A और D ठीक है ऐसी इधर से ये वाला D और B D और B तो इधर से D और इधर से B ठीक है ये हमने बना लिया D और B के बीच ये वाला भी D और B D और B ये B बना हुआ है D और B के बीच है तो D और B के बीच एक इधर से बना लिचे ठीक है भाईया बना लिया अब ही आप ये देखिए B एक बीच में point मान लो यह यहाँ बन लो तुझाद एच्छा रहेगा इसे चाहे ऐसा कर लो इस तरीके से ऐसा कर लो तो देखने में अच्छा लगने लगता है जरा ऐसे अलग अलग कर लो ठीक है यह उपर का 2R आया यह किसके बीच है G और H के बीच या तो G और H कह दो या G खुद A से connected है H खुद बीच से connected है तो यह कह सकते हो यह 2R का आया है यह इधर से A इधर से B के बीच connected है तो A और B के बीच बना दो 2R और ये वाला भी जो नीचे का 2R आया है इधर से A, इधर से B, इधर से A और इधर से B, 2R, एलो अब तो असान हो गया कि नहीं हो गया, साफ साफ ये R और R कैसे हो जाने है, पैरलल हो जाने है, R और R का पैरलल में हो जाएगा, इसी को हटा के बना रहा हूँ, R by 2, ठीक है प्य गया आर हो गया यह लिज़ो यह तीनों पैरलल में आगा है अपने आप निकालो पैरलल में होते तो चोटा वाला फाइव है इसका आंसर फाइड में इस्पीड में अब तो इसलिए आपको स्पीड ली करना है अब यह करने मत बैठ जाना वन बाइयार वन बाइयार डायरेक्ट लिखके अंसर निकालोगे फिलाल यह नोट कर लो फिर हम चल रहे हैं अगले कोशन पर ओके प्यारे आजाईए अपने अगले कोशन पर यह आपकी स्क्रीन पर एक बहुत ही प्यारा सा सर्किट डाइग्राम छोटा सा सर्किट डाइग्राम कैसा लग रहा है देखने में प्यारा लग रहा है कि नहीं लग रहा है आरे मज़े एक दो तीन चार पांच छे साथ हो आला है कौनसा एक रूल։ल कहते हैं physics में सिद्व करो सिमेट्री रूल कौनसा noot करो सिमिट्री रूल यह मिट्री रूल से तरी किर्च विर्चौ प्रीटर आंकर आप लगाने की कोशिश करो तो यहां वीट्व GDP नहीं लगेगा क्यों बोले अरे सर देखिए ये इस तरीके से ऐसे जा रहा है एक उपर दो उपर दो नीचे ठीक है दो उपर दो नीचे लेकिन बीच में तो नहीं लगा है ना ऐसे ये तो ऐसे लगा है ना हाँ अगर ऐसे लगा होता तो बीच वाले को हटा देते अगर ये बैलेंस रोता दिस लेकिन ये ऐसे तो है, बीच में नहीं है, तो ये Wheat Stone Bridge नहीं है, कहीं से कहीं तक ऐसा Wheat Stone Bridge नहीं बन रहा है, तो क्या करेंगे प्यारे, ध्यान से देखो, अलग तरीके का कोश्चन है, कॉम्प्लेक्स सरकिट डाइगराम हमने स्टार्ट कर दिये हैं, कैसे करेंगे, यहाँ प भी बिल्कुल बीचो बीच एक लाइन खेच दो जो यहां से C से पास होती होई इस तरीके से जाएगी यह A यह B और यह C यह जो बिल्कुल यह पूरा रजिस्टर R है यह जो हमने लाइन खेची है यह इस रेजिस्टर को दो पास में तोड़ देगी पूरे को R को दो पास में एकोल में तोड़ें तो एक तरफ हो जाएगा R बैटू दूसरी तरफ भी R बैटू ऐसी यह पूरा R था यह दो टुकडे में एक इधर R बैटू इधर R बैटू इस पॉइंट का नाम लेले हम C1 और इस point का नाम रख दें C2 तो आप देखिए यह जो line है यह जितने resistors इधर है exactly उतना ही resistance इसका इधर है तो यह line of symmetry है line of symmetry यह कहती है कि अगर किसी तरीके से symmetry rule यह कहता है अगर किसी तरीके से हम इसके इधर का resistance निकाल लें इधर part का resistance निकाल लें जैसे इस पूरे का resistance r- है तो इधर का भी कितना आएगा r- ही आएगा और यह एक लगा है resistance और इसका resistance r- ही है और यह दोनों ज़िस्ट एक के बाद एक हैं एक के बाद एक हैं एक के बाद एक हैं यानि कैसे हो जाएंगे series में तो आप इधर वाले part का resistance है नहीं आदे पार्ट का कैसे निकालें उसके लिए आप यह देखिए अगर आपने इस तरीके से ऐसे लाइन बना दिया आपने इसको जॉइन कर दिया तो आप देखिए यह जॉइन जब आपने इस तरीके से ऐसे निकल रहे हैं, तीन रिजिस्टर निकल रहे हैं, तो आप तीन रिजिस्टर निका लिए, एक उपर ये R निकला, एक बीच में निकला R, और एक नीचे से निकला R, कहां से, A point से, ये A point है, A point से, तीन रिजिस्टर निकले, R, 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 ठीक है, अभी ये वाला जो R है, बीच में divide हुआ एक r by 2 एक r लेकिन दोनों जैसे ये वाला c पे जाके खतम हुआ तो ये लीजे यहां पे इसे हम कर रहे हैं c पे खतम किसको r वाले को इस r वाले को यहां से c पे खतम किया और जो दूसरा वाला r by 2 था यहां से start होगे यहां तो कह दो c1 पे खतम हुआ यहां कह दो c पे खतम हुआ क्योंकि c और c एकी point है यह जो line हमने बनाई है यहां पे कोई register नहीं है तो these three points will be at same potential तो हम इन तीर नौग points को एकी point consider कर सकते हैं c1 की वज़ाए c लिख सकते हैं यह वाला जो r by 2 है यह इस point और c के बीच connected है तो r वाला r by 2 वाला यहां से ऐसे आप बना दो r by 2 वाला इस point और इस point और इस point का नाम लिख दो x तो x से दो register निकल ले है r by 2 और एक r r by 2 और एक r दोनों के दोनों c पे जाके खतम हो रहा है वही काम नीचे होगा यह जो यह point है y इस तरीके से y से दो निकल ला है और दोनों c पे जाके खतम हो रहा है तो एक r और एक r by 2 एक r direct c पे जा रहा है और एक r by 2 जो यहां से होता हुआ इस तरीके से C पे जा रहा है ठीक है अब ही आप यह देखे A से C के इधर का जो भी circuit diagram है वो हमने यहाँ बना दिया अब क्या आप इसका equivalent resistance निकाल सकते हो ना अब easy हो गया ना इसका निकाल लो फिर उधर का तो exactly इत्ता ही होगा दोनों को add कर देना है इधर का निकालने के लिए यह दोनों कैसे हो गए parallel हो गए इन दोनों का parallel में क्या आएगा इन दोनों का parallel में आएगा R by 2 into R upon R by 2 plus R ठीक है यह आप निकाल लो R by 2 into R upon 3 R by 2 R से R कटा 2 से 2 कटा यह हो गया आपका R by 3 तो इन दोनों का हटा के वैसे ही बना रहा हूँ ये R, उपर R, नीचे R, ये point है C, जो इन दोनों का मिला के आया था R by 3, वो मैंने यहां बना लिया इस तरीके से R by 3, और ऐसी इन दोनों का भी आ जाएगा आपका R by 3, और ये point है A, इन दोनों को series कर दो, R और R by 2 का series में हो ज जाएगा 3 R by 2, ऐसी नीचे वाला, sorry, यहां R by 2 नी, R by 3 है, तो ये उपर R plus R by 3 का बन जाएगा, आपका 4 R by 3, 4 R by 3 बन जाएगा उपर का, ऐसी नीचे का R और R by 3 का बन जाएगा, आपका 4 R by 3, और बीच का तो R है ही है, और तीनों कहाँ जाके मर रहे हैं, मतलब स्वरी, कह जाके मिल रहे हैं, ठीक है, कहाँ पर मिल रहे हैं, इस तरीके से, C पर जाके मिल रहे हैं हो यहां से, A से, तीनो parallel मेंpm यहूर बार बार अरे, 4R भैं 3 है, प्यारे, स्वोरी, 4R भैं 3 करो, 3 उपर गया, 3 अपॉं 4R 1 upon r 3 upon 4 r lcm ccm ले लो lcm ccm 4 r 3 plus 4 plus 3 7 और 3 10 1 upon r dash is equal to 10 upon 4 r तो r dash हो गया आपका 4 r upon 10 यानि 2 2 जा 2 5 जा r by 5 तो बेटा इसका r by 5 आ गया आपका तो obviously इधर वाला भी r by 5 आएगा दोनों सीरीज में r by 5 r by 5 मिला दो तो equivalent resistance बन जाएगा r by 5 plus r by 5 is equal to 2 r by 5 is equal to 0.4 r समझ पा रहे हो प्यारे कैसे किया इस तरीके से एक बार आप फिर से देखिए बहुत ही प्यारा question है exam के लिए 12th के लिए और more importantly आपके competitive exams के लिए बहुत ही अच्छा concept यहाँ पे clear हुआ है कि इस तरीके से आए तो symmetry rule लगा के कैसे करना है ठीक है प्यारे चलिए ये note करिए फिर हम बढ़ते हैं अगले question पे ओके प्यारे आजाईए अपने अगले question पे बहुत दी प्यारा question इस तरीके का question हम capacitors वाले chapter में भी किये थे जहाँ पे ऐसे रजिस्टर्स लगे होने के बजाए capacitors लगे हुए थे infinite series थी एक letter थी अगर वहां किया है तो यहां पे बहुत अच्छे से चुटकियों में solve हो जाना है अतना लंबा question देखने में लग रहा है नहीं किया है तो समझाई रहा हूं पूरा आपका concept यहां पे बोल रहे हैं infinite ladder है network of resistors की infinite यह dot dot लगा हुआ है इसका मतलब यह one two one ohm two ohm one ohm two ohm one ohm two ohm one ohm two ohm चलती जा रही है चलती जा रही है चलती जा रही है कोई limit d नहीं है कह रहे हैं इसका पूरे का equivalent resistance निकालो और फिर करेंट उसका जो आता वो two के साथ parallel में हो जाता फिर जो आता वो और यह one series में हो जाते करते जाते करते जाते लेकिन infinite है तो भाई ऐसे थोड़ी ना कोने से लेके शुरू कर देंगे कोना ही नहीं है लेके कहां से शुरू करोगे तो कोने में नहीं कहां कैसे करना है प्यारे इसके लिए हम यह करते हैं कि इस पूरे circuit का resistance हम मान लें कितना है R जो हमने निकालना है पूरी एक सीड़ी है बहुत लंबी सीड़ी है मान लें जैसे सीड़ी होती है प्यारे उसमें जतने ज़्यादा steps होते हैं उसकी height उतनी जादा होती है पचास steps है तो उसकी कुछ height होगी एक step बढ़ा देंगे उसकी height बढ़ जाएगी एक और step बढ़ा देंगे और height बढ़ जाएगी एक एक step बढ़ाने से height बढ़ती जाएगी और वो आपको दिखेगा कि height बढ़ रही है लेकिन प्यारे अगर मानले सेड़ी में पचास करोड स्टेप्स हैं तो उसकी कुछ हाइट रही होगी बहुत बहुत जादा हाइट रही होगी अगर उतनी जादे स्टेप्स वाली सेड़ीों में एक स्टेप और जोड़ दें 50 करोड में 50 करोड एक जोड़ दे तो उसकी height जितनी भी होगी जो आप देख रहे थे क्या उसकी height पे कोई फर्क पड़ेगा मालुम पड़ेगा हा पड़ेगी तो लेकिन कोई appreciable फर्क दिखाई देगा नहीं दिखाई देगा उसकी hide उत्ती ही उत्ती ही रहेगी अगर वो पहले से ही बहुत लंबी steps वाली सिड़ी है ऐसे ही यहाँ पर है यह जो सिड़ी है यह steps से मिलके बनी है जिसमें steps है 1-2 का यह step फिर 1-2 का step 1-2, 1-2, 1-2 मिलके बनी है अभी मान लें इस पूरी सिड़ी का resistance पूरी सिड़ी का resistance अगर R है जो हमने निकालना है अगर इसमें एक step और जोड़ दें इत्ती लंबी सिड़ी में एक step और जोड़ दें कौन सा step 1-2 ohm का यह 1 है और यह इस तरीके 1 और 2 ohm इस तरीके से लगे हुए थे 1 ohm और 2 ohm ऐसे बैटरी से लगे हुए थे इस तरीके से 6 वोल्ट की बैटरी है 6 वोल्ट की बैटरी से यह लगे हुए है छेक है 6 वोल्ट की बैटरी से लगे हुए है 1 ohm 2 अगर पूरा सिड़ी का resistance R है उसमें अगर एक step 1-2 वाला और जोड़ दें तो बताओ इसका पूरे का resistance क्या रहना है R ही रहना है अगर 50 करोड steps की सिड़ी 50 किलोमीटर लंबी थी उची थी तो एक step जोडने पे उसकी height 50 किलोमीटर ही रहेगी कोई फर्क नहीं पड़ जाएगा ऐसे ही यहाँ पूरा resistance R है तो एक step जोडने पर हम यह assume करेंगे कि इसके पूरे का resistance R ही रहेगा ऐसे question में यह assumptions हमें लेना पड़ता है जो assumption हमें answer के काफी 99.9% close ले जाता है लेकिन ऐसा करने पर आप देखो circuit diagram कितना easy हो गया यह इतना infinite वाला कितने छोटे में convert हो गया अभी सिर्फ यह करना है कि इसका overall resistance आप निकालिए कितना होगा उसको equal to R रख दीजे इसका R था इसमें 1,2 का जोड़ दे तब भी R रहेगा तो जितना भी resistance आएगा उसे R के equal जैसी रखेंगे एक equation बन जाएगी और उससे आप R निकाल लेंगे सबसे पहले यह दोनों parallel में R और 2 ohm को parallel में लखेंगे तो हो जाएगा 2 into R upon 2 plus R कितना हो गया 2 R upon 2 plus R ठीक है अब इन दोनों की जगे जब आप एक बनाएंगे इन दोनों की जगे जब एक बनाएंगे इस तरीके से उपर तो 1 ohm था और इन दोनों की जगे एक आगया आपका कितना इतने का 2 R upon 2 plus R का तो circuit diagram कुछ ऐसा convert हो गया ठीक है 6 volt की battery के साथ अब यह दोनों series में इन दोनों का मिलाके resistance कितना हो जाएगा obviously series में हो जाएगा 1 plus 2 R upon 2 plus R यह equivalent resistance हो गया इन सब का मिलाके जो होगा किसके equally R के equal यह लीजे LCM, ChelseaM लीजे मैं एक step direct लिख रहा हूँ आप लोग LCM लिखे करिएगा यहाँ हो जाएगा 2 plus R plus 2 R is equal to R cross multiply करेंगे यह हो जाएगा आपका 2 plus 3 R is equal to 2 R plus R square और यह चीज जब उधर ले जाएगे तो equation मन जाएगी R square minus R minus 2 is equal to 0 यह चीजे उधर ले जाने पर factorization करिए R square minus 2 R plus R minus 2 is equal to 0 तो यह हो गया आपका R, R minus 2 plus R minus 2 common आया R minus 2 R plus 1 इसका मतलब या तो R 2 होगा या फिर R कितना होगा minus 1, minus 1 होना possible नहीं है not possible resistance minus में नहीं हो सकता यानि actually resistance आपने निकाल लिया कितना 2 ohm, तो यह ही आपको निकालना था show that effective resistance between A and B is 2 ohm यह आपने निकाल लिया second part पे आए what is the current that passes through 2 ohm resistor nearest to the battery find the current in the 2 ohm resolution nearest to the battery यह बहुत सारे 2 ohm, 2 ohm के register हैं कहा रहे हैं 2 ohm के register में कितना current होगा कौन से 2 ohm के register में जो battery के सबसे pass है कौन सा है सबसे pass battery के यह वाला इस वाले में कितना current होगा इस वाले में कितना current होगा ये निकालना है अब प्यारे इसका current निकालने के लिए इस circuit को consider मत करना इस पे आ जाओ इस पे आ जाओ अगर तो देखो कैसे चुटकियों में solve होना है चुटकियों में 2 second 5 second इतना है बस बच्चे equivalent resistance 2 ohm निकला है यानि य करो प्यारे इसका overall current निकाल लो कितना है overall current कैसे निकालोगे I is able to V upon R total V6 दे रखा था और overall resistance आ रहा है आपका 2 तो current हो गया 3 ampere तो प्यारे यहां से 3 ampere का जब current चलेगा तो इस वाले में तो 3 ampere होगा लेकिन वो 3 ampere दो टुकडों में तूटेगा इधर और इधर और इधर दो टुकडों में तूटके इधर भी 2 ohm है इधर भी 2 ohm है तो equally तूट जाएगा आदा current इधर आदा current इधर तो इस वाले में कितना current जाना है 3 में 2 टुकड़े कर दो तो यह हो जाएगा 1.5 ampere इधर 1.5 ampere तो यही पूछा था 2 ohm वाले में कितना जाएगा answer आ गया 1.5 ohm स प्राइज से साफ साफ दिखा के आप कर दोगे ठीक है प्यारे समझ पा रहे हो की नहीं समझ पा रहे हो समझ पा रहे हो मज़े आ रहे हैं तो फिर से बनता है एक लाइक या एक चोटा मुटा सा comment कर तो और अगर अपने friends के साथ share करना चाहते हैं चाहते हैं तो कर सकते हो फ अच्छे क्या कोशन है देखिए बोल रहे हैं एक रजिस्टर यह दे रखा है आपको 2 किलो ओम का मतलब होता है 2000 ओम का ठीक है अच्छा यहाँ पे एक दूसरा रजिस्टर लगा हुआ है कितना 500 ओम का ठीक है करें what is the potential difference across the load इसका potential difference पूछ रहे हैं यह लोड है लोड का मतलब बलबल यहां लगा होगा ऐसे यहां पे लगा दिया तो इसका लोड कितना होगा what is the load छीक है प्यारे यहां पे आप यह देखिए कि यहां एक शब्द हम लाइन रह गई if the resistance of AB is 500 ओम यह जो A से B तक का resistance है यह हमें दे रखा है 500 ओम यह जो पेटा पूरी रियोस्टेट थी पूरी variable रियोस्टेट होती है एक variable resistor होता है जिसका resistance चेंज कर सकते हैं उसे हम रियोस्टेट कहते हैं इस पूरी रियोस्टेट का resistance दो सो दो हजार ओम था जिसमें हमने load जब लगाया तो इसके अगर बिलकुल बीचो बीच लगा देते तो हजार उपर हो जाता हजार नीचे हो जाता equally डिवाइड हो जाता लेकिन यहां पर जब हमने इसे टच कराया wire को तो अगर उपर का 500 है obviously 1500 हो गया ऐसा दे रखा है कि उपर 500 है तो नीचे का आपने आप निकाल लिया तो कह रहे हैं इसके हिसाब से यह बताओ कि यह जो load resistor है RL इसका potential difference कितना होगा तो प्यारे ऐसे question के लिए potential का formula IR होता है तो पहले I तो निकालना ही पड़ता है अगर आपको potential निकालना है I निकालने के लिए I का formula total V upon total R तो आपको total R तो चाहिए ही होता है तो पहले आप इसका equivalent resistance निकालोगे 1500 और 500 प्यारे यह दोनों कैसे हो गए parallel में हो गए इन दोनों का parallel में निकाल लो पहले 1500 into 500 upon 1500 plus 500 ठीक है यह एक दो तीन एक दो तीन कट गए 21 और 275 जा 75 जा कर लो कितना हो गया 375 ठीक है यानि इसका आपका answer आगया इन दोनों का मिला के resistance 375 तो एक diagram हम फिर से बना लेते हैं इस तरीके से यहां battery लगी हुई है 50 volt की 50 volt की battery लगा दी हमने ठीक है प्यारे उपर resistor है A से B के बीच 500 यह लीचे A से B के बीच थोड़ा इधर कर लेते हैं इधर यह यहां पे आ गई 50 volt की battery आ गई A से B के बीच एक resistor है यह A मान लो यह B मान लो यह है 500 का जबकि B और C के बीच यह दोनों क्यूंकि parallel में parallel का मिला के आ गया आपका नीचे का 375 तो यहां बना लो इन दोनों की जगे 375 ओम ठीक है अच्छा लो अब current आ सकता है नहीं आ सकता है overall resistance कितना हो गया इन दोनों को add कर दो 500 प्लस 375 875 ओम आपका overall resistance तो overall current हो गया आपका V upon R is equal to 50 upon 875 5 5 से काट दो 5 10s आ 5 3s आ 5 1s आ 5 बचे 3 5 7s आ 35 बचे 2 10 upon 175 और काटना चाहते हो काट दो लो काट दे रहे हैं 5 2s आ 5 3s आ 15 2 और 5 5s आ 2 upon 35 यह आपका current आ गया ampere में ठीक है यानि इससे इतना current निकलेगा 2 upon 35 ampere का तो बेटा क्योंकि यह दोनों series में लगे हैं तो इसमें भी 2 upon 35 ampere का होगा और इसमें भी 2 upon 35 ampere का current होगा ठीक है प्यारे अभी आप देखिए इस वाले का आपके पास current है इसी वाले का इस register का आपके पास R है I और R से क्या निकल सकते हो प्यारे इससे I और R से आप V निकाल सकने हैं V का formula IR है तो यह हो गया 2 upon 35 इन्टू 3 upon 375 यह लीजे 5 से काट दीजे 5 7 जा 35 5 7 जा 5 जा यह इस तरीके से आपका कड़ गया और यह हो गया 75 इन्टू 2 150 upon 7 इससे आप answer निकालेंगे answer will come out to be 21.43 और unit हो जाएगे आपकी world समझ पारे हो की नहीं समझ पारे हो और प्यारे अगर इसका potential बोले सर काये को निकाला इसका potential बिटा इसके लिए निकाला क्योंकि इसका potential इसका जो किसका combination है इन दोनों का मिला के अगर इन दोनों का मिला के potential 21.43 आ रहा है इन दोनों का मिला के तो obviously individual भी दोनों का 21.43 21.43 होगा क्योंकि parallel में potential सेम रहता है फिर से सुनलों अगर इन दोनों का मिला के जो यह है इसका potential 21.43 है तो individual भी दोनों का 21.43 होगा क्योंकि यह दोनों parallel में लगे हो parallel potential सेम होता है ठीक है प्यारे तो आपका first part हो गया what is the potential difference across the load अगला part if the load is removed load को हटा दिया load को हटा दिया अच्छा what should be the resistance BC BC का resistance कितना रखें तो पहले तो लोड को अटाओ लोड को अटाओ यह जो डाइग्राम है वो बनाओ क्यारें BC का कितना resistance हो यह पूछ रहे हैं तो AB और BC तो बनाने हैं चीक है तो यानि आप यहां इस तरीके से एक बैटरी लगाएंगे 50 वोल्ट की देखिए यहां पर एक रजिस्टर लेंगे एक यहां रजिस्टर लेंगे ऊपर A है नीचे B है और यह C है कहरें BC का resistance कितना हो यानि यहां पिछले केस में तो उपर 500 लिया था तो नीचे 1500 था लेकिन अपकी बार यहां नीचे का resistance पूछ रहे हैं यानि यह जो point यह जो है divide करना है जो BC का कितना resistance लिया जाए यह पूछ रहे हैं वाट शुड बी दर रजिस्टर अड़ बीसी तो गेट 40 वोल्ट बिट्वीन BC B और C के बीच 40 वोल्ट का potential difference हो जाए इसके लिए BC का कितना resistance हो यह पूछा जा रहा है तो प्यारे यहां load तो है नहीं तीसर अरेस्टर सिर्फ दो हैं तो इसका नाम R1 रग दो इसका नाम R2 रग दो इसका नाम V1 रग दो इसका नाम V2 रग दो तो R2 निकाल नहीं आपको कैसे निकालें चलो मान लो R2 X है तो क्या मुझे R1 बता सकते हो कितना होगा कितना होगा अगर R2 X है तो प्यारे पूरे की पूरी जो रियोस्टेट थी वो 2000 ओम की थी तो नीचे का अगर इतना पार्ट X है तो AB का कितना होगा 2000-X क्योंकि पूरा 2000 है ठीक है अच्छा इसका अगर 40 V potential है तो इसका नहीं बता सकते कितना होगा सोचो सोचो नीचे का 40 है तो उपर का कितना होगा नीचे का 40 है उपर का 10 V होगा क्योंकि 50 V है डिवाइड हो जाएगा 40 इदर चला गया तो बचा 10 V अब तो कर लो बताओ X कैसे निकाल होगे अब कर सकते है आप पॉज मारो और सोचो और करो सोच के फिर ही आगे वढ़ना पॉज मारने के बाद पहले ही देखते नहीं जाना फिलाग देखो दोनों सीरीज में सीरीज में बेटा करेंट सेम होता है I1 is equal to I2 I का फॉर्मूला V upon R I का फॉर्मूला V upon R 1122 यानि 10 upon 2000 minus X is equal to X upon sorry is equal to 40 upon X ये कटा आपका cross multiply करिए X is equal to ये 4 से इधर multiply हो जाएगा तो ये direct लिख रहा हूँ 8000 minus 4X 5X is equal to 8000 और X आपका निकलाना है कट पीट के कितना निकलाना है 511 536 00 ये X आ गया 1600 यानि R2 की value हो गई 1600 ओम तो उपर कितना होगा 400 ओम तो यही आपसे पूछा था कि BC वाले का कितना हो वो आपने निकाल लिया 1600 ओम समझ पा रहे हो की नहीं समझ पा रहे हो पा रहे हो की नहीं पा रहे हो समझ पा रहे हो फिलाल प्यारे आज के लिए इतना ही ये आज का last question था इसके आगे हम इस chapter current electricity का अगला part start करने वाले हैं में हम आपको किर्चॉफ लॉव बीट स्ट्रों ब्रिज जैसे बहुत ही important topics पढ़ाने वाले हैं प्लस कुछ electrical devices जैसे potential meters light wire bridge जैसे important topics important devices भी पढ़ाने वाले हैं तो प्यारे मैनत करते रहे हैं ये questions को आपको करने ही करने हैं प्राक्टिस के लिए और भी बहुत सारे questions करने हैं जान रखे success follows hard work इसलिए मैनत करते रहे stay happy stay blessed मिलते हैं अगले lecture में तब तक के लिए all the best प्राक्टिस के लिए लिए बहुत स्वाब़ आपको करने हैं